हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी मीडियम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो है MP board, Bihar board, UP board, Delhi board. ठीक है, इन सभी बोर्ड्स में आप लोग हमारी कक्षाएं जो हैं वो देख सकते हैं। हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक का जो थर्ड चैप्टर है वो पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है? पृथ्वी की आंतरिक संरचना। इस चैप्टर को हम लोगों ने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। साथ ही साथ जो NCERT सॉल्यूशंस जो हैं, जो क्वेश्चंस आपके NCERT की बुक में दिए गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस के मॉडल आंसर्स जो हैं हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग Multiple Choice Questions जो हैं लेकर आए हैं। Magnet Brains को ये लगता है कि जो बुक है आपकी उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की संख्या जो होती है वो बहुत कम होती है। लगभग मैक्सिमम जो है क्वेश्चंस आपके तीन, चार या पाँच ज़्यादा से ज़्यादा दिए हुए होते हैं। लेकिन क्या इतने बड़े चैप्टर में सिर्फ पाँच क्वेश्चंस कर पाना और पाँच क्वेश्चन से ही सारे आगे के जो प्रश्न हैं जिनको एग्जाम में आप लोगों के आप लोगों को पूछा जाएगा, क्या सिर्फ इन्हीं पाँच क्वेश्चन से बनेंगे क्या? नहीं। Magnet Brains को ये लगता है कि सारे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो हिडन क्वेश्चंस हैं जो आपकी बुक में दिए गए हैं, उन सभी प्रश्नों को आपको हल कराया जाए, क्योंकि वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, जिनमें बहुत गहरे गहरे कॉन्सेप्ट छुपे होते हैं। तो हम लोग यहाँ पर आपकी प्रैक्टिस जो है वो बहुत अच्छे से चले, इसलिए बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप लोगों को कराते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग Multiple Choice Questions देखेंगे। इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की हम लोगों की हमेशा से स्ट्रेटेजी ये रही है कि हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो क्वेश्चन आता है, सपोज करिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसको आप लोगों को सबसे पहले वीडियो को पॉज करना है, आप लोगों को गेस करना है कि इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा। अगर आप लोग गेस कर पा रहे हैं, सही आंसर टिक कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से चल रही है, और वीडियो फिर आप लोगों को देखना है कि इसका आंसर जो है वो सही है या नहीं है। अगर आप लोगों को बहुत सारे क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, मतलब आप लोगों ने वीडियो अच्छे से नहीं देखी है, चैप्टर अच्छे से नहीं समझा है, जो NCERT बुक है वो अपने अपने पास जो है वो आप लोग रखिए, ताकि आप लोगों को किसी भी तरीके का कोई डाउट जो है वो ना रहे। पहला जो क्वेश्चन है, पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वो ये है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना को समझने के लिए प्रत्यक्ष स्रोत कौन से हैं। हमें प्रत्यक्ष स्रोत बताने हैं कि डायरेक्टली हमें कैसे पता चलता है कि पृथ्वी के गर्भ में, जिसे हम भूगर्भ बोलते हैं, कौन कौन से पदार्थ या चट्टानें मौजूद हैं। पहला जो ऑब्जेक्टिव है वो है खनन से प्राप्त प्रमाण। अगर हम माइनिंग से प्रोडक्ट या चट्टानें जो है वो प्राप्त करते हैं, क्या वो डायरेक्ट सोर्स है, या फिर ज्वालामुखी से, उद्गार से जो वस्तुएं हमें प्राप्त होती हैं, जो चट्टानें हमें प्राप्त होती हैं, क्या ये दोनों प्रत्यक्ष स्रोत हैं? तो ऑप्शन सी है का और खा दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं।
इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी का और खा दोनों, क्योंकि खनन के लिए भी हम लोगों को डायरेक्ट जो है माइनिंग के लिए हम लोगों को ज़मीन के नीचे उतरना पड़ता है और ज्वालामुखी जब विस्फोट होता है तो भूगर्भ से जो पिघला हुआ मैग्मा जो है वो लावा जो है वो धरातल के ऊपर आता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, खनन और ज्वालामुखी दोनों ही प्रत्यक्ष प्रमाण हैं जो हमें भूगर्भ की जानकारी प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना को समझने के लिए अप्रत्यक्ष स्रोत कौन से हैं? भाई हम लोगों ने प्रत्यक्ष देखे थे, अप्रत्यक्ष देखे थे। प्रत्यक्ष तो हम लोगों ने देख लिया है, अब हमें अप्रत्यक्ष देखना है। अंतरिक्ष से प्राप्त उल्कापिंड, भूकंप संबंधी क्रियाएं, गुरुत्वाकर्षण, क्या ये सभी अप्रत्यक्ष स्रोत हैं? हाँ, ये सभी जो हैं वो अप्रत्यक्ष स्रोत हैं, क्योंकि उल्कापिंड अगर अपनी कक्षा भटकने के कारण पृथ्वी के धरातल पर आ गिरता है तो वो प्रयोगशालाओं के लिए उपलब्ध होता है और इससे हमें पता चलता है कि जिस तरीके से सौरमंडल जो है एक ही पदार्थ के रूप में पहले स्थित थे, तो उल्कापिंड और पृथ्वी भी जो है वो एक ही पदार्थ के बने होंगे और हमें उल्कापिंड के माध्यम से पृथ्वी भूगर्भ की जो है जानकारी प्राप्त हो जाती है। भूकंप से भी हमें और गुरुत्वाकर्षण से भी हमें इनडायरेक्टली पृथ्वी के गर्भ यानी भूगर्भ की जानकारी प्राप्त हो जाती है और हमें आंतरिक संरचना समझने में मदद मिलती है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी तरंगे पृथ्वी के क्रोड से गुजर सकती हैं? देखिए, हम लोगों ने पी तरंग, एस तरंग और एल तरंग के बारे में पढ़ा था। इसमें हम लोगों ने अलग अलग तरंगों की क्वालिटीज़ भी देखी थी, जैसे कि पी तरंग जो होती है वो ठोस माध्यम, द्रव माध्यम और गैस माध्यम तीनों ही माध्यम से गुजरती है। लेकिन एस तरंग की क्वालिटी ये थी कि एस तरंग जो थी वो द्रव माध्यम यानी लिक्विड जो स्टेट होती है वहाँ से नहीं गुजर सकती। और इसीलिए जब हम लोगों ने शेडो जोन या छायाचित्र बनाए थे तो मैंने आप लोगों को बताया था कि क्यों एस तरंग का छायाचित्र पी तरंग के छायाचित्र से बड़ा होता है, क्योंकि अपर क्रोड जो होती है वो लिक्विड फॉर्म में स्थित होती है, द्रव अवस्था में मौजूद होती है और वहां से एस तरंगे नहीं गुजर सकती। तो क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें पृथ्वी के क्रोड से गुजर सकती हैं? क्रोड चूंकि द्रव और ठोस दोनों ही माध्यम वहां पर होते हैं, तो पी तरंगें जो होती हैं वो पृथ्वी के क्रोड से गुजर सकती हैं, क्योंकि क्रोड में द्रव और गैस, वो द्रव और ठोस जो है वो सभी कुछ मौजूद होता है। लेकिन एस तरंगे क्रोड से नहीं गुजर सकती, क्योंकि आउटर जो क्रोड होता है या पर जो कोर जिसको हम लोग बोलते हैं वो द्रव अवस्था में मौजूद होता है। कोई डाउट नहीं है ना? चलिए चौथा हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भूगर्भ की जानकारी का प्रत्यक्ष साधन है? अगेन प्रत्यक्ष स्रोत हम लोगों को बताना है। भूकंपीय तरंगे, ज्वालामुखी, गुरुत्वाकर्षण या उपरोक्त सभी। तो हम लोगों ने देखा है ज्वालामुखी जो है वो डायरेक्ट उद्गार के माध्यम से हमें चट्टानें प्रदान करता है। तो चट्टानें मतलब जब लावा जो होता है वो ठंडा हो जाता है तो चट्टानें मिल जाती हैं, ठीक है, या बन जाती हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ज्वालामुखी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल मंडल को वर्णित करता है? तो हमें लिथोस्फीयर यानी स्थल मंडल के बारे में पता होना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को एक चित्र हमेशा की तरह बनाया है कि भाई धरातल से अगर हम पृथ्वी के केंद्र तक जाते हैं तो हमें लगभग छह अठहत्तर किलोमीटर की यात्रा जो है वो करनी पड़ती है। तो पृथ्वी की अलग अलग परतें जो है पृथ्वी की गहराई में पाई जाती हैं, जैसे कि ऊपरी जो परत है उसे हम लोग क्रस्ट बोलते हैं, हिंदी में इसे भूपर्पटी कहा जाता है। तो भूपर्पटी यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ। इसके नीचे की जो परत है उसे हम लोग मेंटल बोलते हैं और नीचे मेंटल के जो नीचे जो परत पाई जाती है उसे क्रोड कहा जाता है। मेंटल को भी दो हिस्सों में हम लोग बांट सकते हैं, इसे हम लोग ऊपरी मेंटल बोलते हैं और इसे हम निचला मेंटल बोलते हैं। तो भूपर्पटी और ऊपरी जो मेंटल है इसे मैंने आप लोगों को बताया था, इसे बोला जाता है लिथोस्फीयर या स्थल मंडल। याद है ना? अगर याद नहीं आ रहा है तो बहुत दिक्कत की बात है, मतलब आप लोगों ने चैप्टर बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा है। तो पूछा गया है कि स्थल मंडल को कौन वर्णित करता है? भूपटल और ऊपरी मेंटल। देखिए क्या ये वर्णित करता है? हाँ ये सही बात है। मेंटल और क्रोड वर्णित करता है क्या? नहीं, ये गलत है। भूपटल और क्रोड वर्णित करते हैं क्या? नहीं, ये भी गलत है। इनमें से कोई नहीं, ये भी गलत है। भूपटल तथा ऊपरी मेंटल जो है, ये देखिए भूपर्पटी और ऊपरी जो मेंटल है ये स्थल मंडल को वर्णित करते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी के क्रोड पर कौन से दो पदार्थ पाए जाते हैं? क्रोड में हम लोगों को देखना है। क्रोड मैंने आप लोगों को बताया था कि भारी पदार्थों से बना हुआ है, और कौन से भारी पदार्थ? निकिल और लोहा, जिसे मैंने नाम दिया था नीफे। क्या नाम दिया था? नीफे, निकिल और फेरम, जिसको हम लोग लोहा भी बोलते हैं। तो लोहा और सोना नहीं, तांबा और लोहा नहीं, तांबा और लोहा नहीं मिलता, लेकिन निकिल और लोहा, हाँ ये सही बात है, केवल निकिल नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, निकिल तथा लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पृथ्वी के किस भाग में घनत्व सर्वाधिक होता है? डेंसिटी हम लोग को बतानी है कि पृथ्वी के किस भाग का जो घनत्व होता है वो सर्वाधिक होता है। क्या वो मेंटल है, क्या वो भूपर्पटी है, क्या वो आंतरिक क्रोड है? इसका जो सही आंसर है वो है आंतरिक क्रोड। आंतरिक क्रोड मतलब वही आप डायग्राम याद रखिए, भूपर्पटी, मेंटल और क्रोड। तो ऊपरी मेंटल तो हमें पता है द्रव अवस्था में होता है, लेकिन आंतरिक जो क्रोड होता है वो उसका घनत्व जो होता है बहुत अधिक होता है, जिसमें निकिल और लोहा जो है वो मुख्य हैं, मुख्य रूप से पाए जाते हैं। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, आंतरिक क्रोड। और क्रोड को ही इंग्लिश में कोर बोलते हैं, कभी-कभी हिंदी में भी कोर लिखा रहता है, आप लोग याद रखिएगा कोर, तो कंफ्यूज नहीं होना है कि क्रोड अलग है या कोर अलग है, दोनों एक ही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। मानव द्वारा अब तक भूगर्भ में अधिकतम प्रवेधन कितना किया गया है? देखिए प्रत्यक्ष जानकारी जो या प्रत्यक्ष तरीके से इंसान अगर जमीन के नीचे पहुंचा है तो कितने किलोमीटर तक पहुंचा है? क्या 11 किलोमीटर आंसर है, 12, 5 और 2। तो मानव द्वारा जो कोला खदान या कोला क्षेत्र जो है वहां पर 12 किलोमीटर की खुदाई या खनन जो है वो किया गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो है 12 किलोमीटर। ये आपकी बुक में भी मेंशन है कोला क्षेत्र के बारे में, आप लोग याद रखिएगा 12 किलोमीटर। नौवां जो क्वेश्चन है कि भूकंप के अवकेंद्र के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? अवकेंद्र किसको बोलते हैं हम लोग को याद रखना है। भूगर्भ का वह स्थान जहां से ऊर्जा निकलती है, क्या उसे अवकेंद्र बोलते हैं?
यहां से ऊर्जा अलग अलग स्थानों पर जाती है, क्या इसे हम अवकेंद्र बोलते हैं? का और खा दोनों या इनमें से कोई नहीं। आप लोगों को बताया था कि वह क्षेत्र जहां से भूकंप की उत्पत्ति होती है या फिर एनर्जी रिलीज होती है, उस क्षेत्र को उस क्षेत्र को हम लोग क्या बोलते हैं, या उस बिंदु को हम लोग बोलते हैं अवकेंद्र। इसका नाम मैंने आप लोगों को बताया था, फोकस भी इसे कहा जाता है। और वह समीपस्थ स्थान जो समकोण पर स्थित होता है, सबसे ऊपर या फोकस के सबसे नज़दीक होता है, उस स्थान को बोलते हैं हम लोग एपिसेंटर ई, या फिर इसे अधिकेंद्र भी हिंदी में कहा जाता है। तो अधिकेंद्र पर सबसे ज़्यादा जो है वो डिस्ट्रक्शन जो होता है वो कॉज होता है, या आ, सबसे ज़्यादा विनाश जो है वो हमें सतह पर अधिकेंद्र पर दिखाई पड़ता है। लेकिन एफ बिंदु जिसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, अवकेंद्र बोल रहे हैं, यहाँ यही वो स्थान है जहाँ से क्या निकलती है, ऊर्जा निकलती है। और सिर्फ ऊर्जा ही नहीं, नहीं निकलती, यहाँ से ऊर्जा अलग अलग दिशाओं पर चली जाती है। तो अलग अलग दिशाओं में यहाँ पर जो है तरंगें रिलीज होती हैं। हम लोगों ने ये भी देखा था, सबसे पहले जहाँ पर तरंगें पहुँचती हैं उस बिंदु को हम लोग बोलते हैं अधिकेंद्र, और यही यही वो बिंदु होता है जहां पर मतलब अधि, इसकी मैं बात करूं, अवकेंद्र की अगर मैं बात करूं, अवकेंद्र से जो तरंगें होती हैं सभी दिशाओं में फैल जाती हैं और अधिकेंद्र में सबसे पहले पहुंचती हैं। तो हमें अवकेंद्र के बारे में देखना था, तो अवकेंद्र यहां से ऊर्जा भी निकलती है और अलग-अलग दिशाओं में ऊर्जा जाती भी है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, का और खा दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूकंपीय छाया क्षेत्र वे क्षेत्र हैं जहां, तो मतलब हमें शेडो जोन के बारे में देखना है। तो भूकंपीय छाया क्षेत्र किसे बोलते हैं? जहां सबसे पहले भूकंपीय तरंग आती है, क्या उसे हम छाया क्षेत्र बोलते हैं? जहां कोई भी भूकंपीय तरंग अभिलेखित नहीं होती, क्या हम उसे छाया क्षेत्र बोलते हैं? जहां सबसे कम तरंग निकलती है, या फिर उपरोक्त सभी। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि भूकंपीय छाया क्षेत्र या शेडो जोन उसे कहा जाता है जहां पर कोई भी भूकंपीय तरंग अभिलेखित नहीं होती। तो हम लोगों ने पी क्षेत्र और एस तरंग के छाया क्षेत्र के बारे में देखा था। एस तरंग का जो छाया क्षेत्र था, मैंने आप लोगों को बताया था कि वो सबसे बड़ा होता है, वो पी तरंग से ज्यादा विस्तृत होता है। मतलब छाया क्षेत्र का कि जहां पर भूकंपीय तरंग अभिलेखित नहीं होती, ये बात आप लोगों को याद रखना है। डायग्राम याद आ रहा है ना? अगर डायग्राम याद है तो आप लोगों को इस क्वेश्चन में किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भूकंप की तीव्रता को मापने के लिए किस स्केल का प्रयोग किया जाता है? मैंने आप लोगों को बताया था कि भूकंप को हम लोग दो स्केल के आधार पर नापते हैं, रिक्टर स्केल और मर्केली स्केल। रिक्टर स्केल तीव्रता को नापता है और जो मर्केली स्केल था वो विनाश को जो था वो नापता था। तो यहाँ पर हमें वेक्टर, रिक्टर, निक्टर, मर्केली तो दिया ही नहीं गया, तो वेक्टर स्केल नहीं, रिक्टर स्केल हाँ इसका सही आंसर है, और निक्टर स्केल ये गलत आंसर है। सही इसका आंसर है रिक्टर स्केल, जो विनाश की तीव्रता को, सॉरी जो है तीव्रता जो है उसको नापता था, एनर्जी जो जितनी रिलीज होती थी अब केंद्र से उसको नापता था। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, रिक्टर स्केल।
स्केल बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मर्केली स्केल और रिक्टर स्केल दोनों के बारे में आप लोगों को सिलेबस में या ये चैप्टर है इसमें बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महासागरों के नीचे भूपर्पटी की औसत मोटाई कितनी है। देखिए मैंने आप लोगों को बताया है कि भूपर्पटी, मेंटल और कोर, इनकी आप लोगों को लेंथ जो है वो याद रखनी है। भूपर्पटी की जो गहराई है वो महासागरों में अलग होती है, मोटाई भी जिसको हम लोग बोल सकते हैं, महासागरों में अलग होती है, महाद्वीपों में अलग होती है। महाद्वीपों में भूपर्पटी ज़्यादा मोटी होती है। देखिए वो डायग्राम आप लोगों को याद होगा जो आपकी बुक में भी दिया गया है। ये मान लीजिए सपोज करिए महासागर है और ये देखिए भूपर्पटी में तो अलग अलग चट्टानें ये सब मौजूद हैं। तो भूपर्पटी की जो मोटाई होती है ना, वो ये मोटाई जो है वो भूपर्पटी की वो महाद्वीपों पर ज़्यादा होती है और महासागरों पर कम होती है। आप लोगों से ये पूछा गया है कि मैं महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई कितनी होती है। महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई होती है लगभग पाँच किलोमीटर, लेकिन औसत अगर मैं मोटाई की बात करूं, चाहे वो महासागर की हो चाहे वो महाद्वीपों की हो, तो वो लगभग ज़ीरो से सौ किलोमीटर के बीच जाती है। तो महासागर की तो पाँच किलोमीटर होती है, लेकिन महाद्वीपों में कभी-कभी अस्सी किलोमीटर तक भी जा सकती है। महासागर पूछा था इसलिए इसका सही आंसर है पाँच किलोमीटर। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये प्रश्न जो है बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट थर्टीन नंबर का जो प्रश्न है वो देख लेते हैं। निम्न में से क्या भूकंप का एक प्रभाव है? हमें भूकंप के प्रभाव के बारे में समझना है कि इनमें से क्या भूकंप का एक प्रभाव है। भूमि का हिलना, आग लगना, हिमस्खलन, क्या ये भूकंप के प्रभाव है? हाँ, तीनों ही जो प्रभाव हैं वो भूकंप के हैं, तीनों ही इंपैक्ट जो है भूकंप के पड़ते हैं। भूमि में कंपन होता है, भूमि हिलने लगती है, तो इसका ये सही आंसर है। आग भी लग जाती है कई बार घर्षण के कारण, भूकंप के कारण, अर्थक्वेक के कारण आग भी जो है वो देखने को मिलती है। और हिमस्खलन, आप लोगों ने भूस्खलन देखा होगा कि पर्वत चट्टानों से मिट्टी जो है वो नीचे आ जाती है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको इसे बोला जाता है भूस्खलन। और अगर ऊपर जो है चोटी पर मान लीजिए बर्फ हो और बर्फ पिघल कर मान लीजिए नीचे आ जाती है, तो इसे हम लोग बोलते हैं हिमस्खलन। तो सभी जो इसके ऑप्शन है वो सही हैं। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी। ठीक है, किसी तरीके का कोई डाउट उत्पन्न नहीं होना चाहिए आप लोगों को। भूकंप का प्रभाव मैंने आप लोगों को बताया था। वीडियो समझ में आ रही है, क्वेश्चन अगर आप लोगों को क्लियर हो रहे हैं तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ज्वालामुखी के प्रमुख प्रकार कौन कौन से हैं? सक्रिय ज्वालामुखी, प्रसुप्त ज्वालामुखी, विलुप्त ज्वालामुखी, उपरोक्त सभी। हम लोग को ये देखना है कि ज्वालामुखी के प्रकार जो हैं वो कौन कौन से हैं। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, सभी जो हैं वो ज्वालामुखी के प्रकार हैं। सक्रिय ज्वालामुखी जिनसे लावा लगातार निकलता रहता है, प्रसुप्त ज्वालामुखी मतलब जिनसे लावा जो है वो बहुत गैप में जो है वो निकलता है, मतलब आज उसमें उद्गार हो गया है, हो सकता है पचास साल साठ साल तक उद्गार ना हो और साठ साल बाद जो है उसमें उद्गार हो जाए। एक ज्वालामुखी होता है जिनसे कभी उद्गार होता ही नहीं है, उसको हम लोग शांत ज्वालामुखी बोलते हैं। और विलुप्त ज्वालामुखी जहां पर पहले कभी ज्वालामुखी हुआ करता था ऐसा कहा जाता है, प्रमाणों से पता चलता है, लेकिन अब वहां पर ज्वालामुखी दिखाई नहीं पड़ता। तो ये सभी आंसर्स जो हैं वो सही हैं, मतलब उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर है ऑप्शन डी।
लास्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी का क्रोड किससे बना हुआ है। पृथ्वी का क्रोड हमें बताना है। क्रोड मैंने आप लोगों को बताया था, अपर कोर अगर मैं देखूं तो वो लिक्विड स्टेट में है, द्रव अवस्था में, द्रव पदार्थों से बनी हुई है, और अनर जो कोड है, आंतरिक जो क्रोड है, वो भारी पदार्थों से बना हुआ है। तो आप लोगों को ये बताना है कि क्रोड किसका बना हुआ है, हल्के पदार्थों से नहीं, भारी पदार्थों से, हाँ इसका सही आंसर है, या फिर निकिल और लोहा से, या खा और खा। तो निकिल और लोहा ये भी जो है अपने आप में भारी पदार्थ होते हैं, तो भारी पदार्थ हो या फिर निकिल और लोहा, दोनों ही सही आंसर हो जाते हैं। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, खा और गा दोनों। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को यहां पर सभी 15 जो क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं सभी बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। किसी भी क्वेश्चन में अगर आप लोगों को डाउट होता है या आप लोगों को लगता है कि समझ में नहीं आया, आप क्वेश्चन जो है वो मेंशन कर दिए कर दीजिएगा। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में आप लोगों को मैग्नेट ब्रेन्स क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस आप पीछे देख सकते हैं। यहाँ पर आपको सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में सिंक्रोनाइज वे में नजर आ जाएंगे, आपको किसी भी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होने वाली। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लेना है और किसी भी तरीके का कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। ठीक है, आज की इस वीडियो को भी लाइक करना ना भूलें। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिए, वहां से आप लोगों को एक्सेस मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next video में। Thank you, thank you so much.